हेलो गाइस, नमस्कार, हम कैसे हैं आप सब। मैं हूं Amarpreet, welcome to my channel. आज fahadh faasil की much awaited film malik release हो चुकी है Amazon Prime पर। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Mahesh Narayanan ने। इस जोड़ी को इससे पहले हमने सी यू सून में देखा था। सो, इस फिल्म की कहानी जिसमें Fahadh Faasil is playing the role of a godfather, जो शुरुआत में देखते हैं कि हज जाने के दौरान उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और जेल में उन्हें मारने की साजिश पुलिस रचती है। उसके बाद कहानी जो है बैकलैश में आती है, करीबन तीन बार जो है स्टोरी बैकलैश में जाती है और स्टेजेस पे कहानी दिखाती है कि कैसे उनकी एज अ पहले स्मगलर शुरुआत होती है, फिर धीरे धीरे फिर वहाँ पे वो मॉस्क के सामने एक कचरा होता है, पूरा उसको उस एरिया को साफ कराते हैं, वहाँ पे स्कूल बनाते हैं और धीरे धीरे कैसे वो उस एरिया के एज अ मसीहा बनते हैं। लेकिन उसके बाद because of some riots between two communities, जो उनके फ्रेंड है डेविड, जो विनय फोर्ट प्ले कर रहे हैं, उन दोनों के बीच में डिफरेंसेस की वजह से स्पेशली जो पॉलिटिशियंस है वो उसका यूज़ करके, और पुलिस भी एक्चुअली वो राइट करवाती है, पुलिस किस तरीके से जो इन, इनकी गरीबी है, इनकी जो हेल्पलेसनेस है उसको यूज़ करती है, और जो दोनों कम्युनिटी के डिफरेंसेस है कहीं ना कहीं उसको यूज़ करके किस तरीके से राइट करवाती है और इन कैरेक्टर्स का क्या होता है, where do they end up in life, इसी के बारे में जो है कहानी है। ये फिल्म करीबन दो घंटे चालीस मिनट की है। Let me tell you the best part about the film. The best part about the film is the cinematography by one of India's best cinematographers, Sanu John Varghese. Specially उनके जो लॉन्ग शॉट्स है यूज्ड इन द बिगिनिंग, करीबन थर्टीन मिनट्स का वो लॉन्ग शॉट है, बहुत ही बढ़िया तरीके से शूट किया गया है। I mean hats off to the cinematographer, hats off to Sanu John Varghese. और उसके बाद कहीं क्लाइमैक्स, क्लाइमैक्स से थोड़ा पहले करीबन पाँच दस मिनट का एक और लॉन्ग शॉट है जो आपको बहुत ज़्यादा इंप्रेस करता है। जो बाकी सिनेमाटोग्राफी भी है फिल्म की वो बहुत ही शानदार है। इस फिल्म को लिखा और डायरेक्ट Mahesh Narayanan ने किया है। और मैं बता दूं आपको, शुरुआत में शायद आपको चालीस मिनट फिल्म में ऐसा लग सकता है कि यार इस फिल्म को एग्जैक्टली किस तरीके से जा रही है, थोड़ा बहुत आप कंफ्यूज हो सकते हो, लेकिन stay patient, stay there and end तक आपको जो इस फिल्म का स्क्रीन प्ले है वो खींच के लेके जाएगा। And at the end you will be definitely satisfied with this film. Acting इस फिल्म की टॉप क्लास। फिर से निमिषा सजयन, आई थिंक यार द ग्रेट इंडियन किचन के लिए उनको नेशनल अवार्ड तो देना ही चाहिए। कमाल का काम किया है उनने इस फिल्म में। Vinay Forrt as David plays his part very very well. And talking about Fahadh Faasil, Fahadh Faasil an absolutely genius. मतलब यार किसी फिल्म में वो कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करते हैं, चाहे वो उनका यंगस्टर का रोल हो या जो मिड एज में उनका रोल हो या जो एंड में रोल है जब वो ओल्ड हो जाते हैं, जब वो बूढ़े हो जाते हैं, तब भी उन्होंने अपना कैरेक्टर बहुत अच्छे तरीके से प्ले किया है। बाकी सारे एक्टर्स, Joju George का रोल भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन जितना भी है वो अपने स्क्रीन में अपना कमाल ज़रूर छोड़ते हैं। आई थिंक मलयालम फिल्म की स्पेशलिटी ये है जो उनकी राइटिंग में डेप्थ होती है और उनके कैरेक्टर्स में जो डेप्थ डालते हैं एक्टर्स, वो कमाल की होती है, देखने लायक होती है। ऐसे कैरेक्टर्स वो प्ले करते हैं कि जिनको आप याद रखोगे बाद में, आसानी से भूल नहीं जाओगे। और ये फिल्म रियल इंसिडेंट से भी इंस्पायर्ड है। So once again super duper impressed by direction, cinematography, music भी, बैकग्राउंड स्कोर भी बहुत ही बढ़िया है, acting, everything. Guys this is a must must watch film. Again Fahadh Faasil, Fafa जिन्हें हम प्यार से कहते हैं, वो अपना मैजिक डेफिनेटली क्रिएट करते हैं Mahesh Narayanan and other actors के साथ मिलके। और सिनेमाटोग्राफी के लिए अगर सानू जॉन वर्गीस को अवार्ड नहीं मिला तो मैं धरने पे बैठ जाऊंगा भाई साहब, कमाल की सिनेमाटोग्राफी की है सच में। So go ahead and watch this film on Amazon Prime and please do not forget to like and share the video, subscribe to the channel. अगर आप फिल्म देख चुके हैं तो आपको फिल्म कैसी लगी है प्लीज़ मुझे मेरे comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। वैसे फिल्म मलयालम लैंग्वेज है, इंग्लिश सबटाइटल्स अवेलेबल है। सो Amazon Prime पर जाइए, देखिए। Thank you so much, अपना ख्याल रखो। I see you again.